बोलिए तो सर एक बार।
Six eight six eight two nine six two nine six ठीक है।
Six eight two nine six.
इस समय सर आपकी एज कितनी है?
जी। अभी फोर्टी फोर।
चौवालीस साल।
जी।
आ, कितने साल से लिखने में परेशानी है?
परेशानी तो ऐसे सर हमको पंद्रह बीस वर्ष से है, लेकिन उस समय वो इस चीज़ को हम उतना केयर नहीं करते थे।
अच्छा। हाँ हाँ।
हमको लगता था वैसा ही ठीक हो जाएगा।
हाँ दिक्कत क्या होती थी?
दिक्कत वही जो लिखते थे तो थोड़ा थोड़ा हाथ कंपन करता है इस बीच में, लेकिन थोड़ा सा विशेष लगता है कि हो गया है एक महीना में, वैसे हमको फील होता है।
ठीक। हम्म। हम्म। अच्छा।
हल्का हल्का है बहुत दिन से।
ठीक है।
जी।
और कोई दर्द वगैरह?
दर्द वगैरह थंब में और इंडेक्स फिंगर में हमको होता है थोड़ा थोड़ा।
हाँ आपने बताया था थोड़ा कलाई के पीछे भी होता है।
जी जी, इसमें।
यहाँ पे भी दर्द होता है। तो हाथ में कंपन है और दर्द है।
जी।
और कोई परेशानी इसके अलावा?
और कोई नहीं है। कंपन होता है और दर्द है।
ठीक।
दर्द फिर लिखने के वक्त में भी होता है, दूसरा वक्त में फिर नहीं।
हम्म। सिर्फ लिखते समय होता है दर्द।
जी।
कंपन भी सिर्फ लिखते समय होता है और किसी काम करने में नहीं होता है।
जी, नहीं होता है।
ठीक है।
जी।
ठीक ठीक। कहाँ रहते हैं आप?
हम रहते हैं आपको सीता चंदौली, और जॉब करते हैं हम जनकपुर में फिर सर।
अच्छा। अच्छा। ठीक है तो इस बीमारी के लिए कहीं आपने दिखाया है अभी?
जी नहीं, अभी तक हम कुछ नहीं, कहीं पर भी कोई संपर्क नहीं किए हैं।
ठीक है लिखिए आप।
पहले बार हम आपके पास आए हैं सर। यही पैराग्राफ लिखे हैं।
हाँ यही। इसकी वजह से आपकी स्पीड भी स्लो हो गई है।
जी।
और लिखने में जब कोई कहता है तो थोड़ा सा आपको हेजिटेशन होता है, संकोच होता है।
जी, सही बात है सर।
पेन की ग्रिप में भी थोड़ा सा दिक्कत आती है।
ग्रिप बनाने में वही तो मेन समस्या है। जब बनाना चाहते हैं सर तब वाइब्रेशन उत्पन्न हो जाता है।
हाँ। अच्छा।
अब बहुत स्लो करते हैं तब सर भी होता है, बहुत स्लो करने के बाद।
हम्म। लिखते समय कहीं कहीं लगता है पेन रुक गया है।
जी। कोई ग्रिप बनाना चाहते हैं तो थोड़ा थोड़ा रुक जाता है पेन।
ठीक।